प्रस्न दस रीक्त स्थानों को भरिये पहला एम का घात इन बटा पी का घात इन बराबर एम बटा पी का घात तो यहाँ पे रीक्त स्थान यहाँ पे दिया हुआ है तो देखे एम का घात इन है बटा पी का घात इन है तो दोनों पे घात इन है ठीक है दोनों पे एक ही घात है इन इन तो दोनों को कोश्टक के अंदर बंद करके यहाँ पे इन लिख देंगे तो दोनों पे आ जाएगा N, यानि M बटा P और पूरा पे घात N हो जाएगा क्योंकि दोनों पे घात N है तो इसको हम लिख सकते हैं M बटा P और पूरा पे घात N Second दूसरा एक बटा M का घात X और पूरा पे घात Y बटा एक बटा M का घात अब देखे एक बटा M का घात X है और पूरा पे घात Y है तो एक का घात Y एक हो जाएगा एक पे चाहे कितना भी घात हो एक ही होगा एक पे चाहे कोई भी नंबर घात हो, जैसे एक पे दस घात हो, तो एक ही हो जाएगा, एक पे घात बीस हो, तो एक ही होगा, इसलिए एक पे घात वाई है, तो एक ही हो जाएगा, और M का घात यहां पे एकस है, और पूरा पे घात है वाई, तो एकस और वाई को गुना कर देंगे, तो M का घात हो जाएगा XY, M का घात क्या होगा XY, ठीक है, तो M का घात X और पुरा पे घात Y है, तो X और Y गुना हो जाएगा, तो M का घात हो गया XY, तो 1 बटा M का घात XY इसको हम लिख लेंगे, तीसरा है, तीन का घात 3X, तीन का घात 3X, बराबर 27 का घात, अब देखिए, तीन का घात 3X है, बराबर 27 का घात कितना होगा? तीन का घात 3X को हम लिख सकते हैं, देखिए, तीन का घात 3 और पुरा पे घात X, इस तरह हम लिख सकते हैं, तीन का घात 3X को, तीन का घात 3 और पुरा पे घात X, तो कितना आ गया तीन का घात तीन होता है 27 यानि 27 का घात एक्स इस तरह हम लिख सकते हैं तीन का घान होता है 27 तीन का घात 27 होता है तीन तिया नौन होती है 27 ठीक है तो तीन का घात 3 एक्स को हम इस तरह लिख लेंगे 3 का घात 3 और पूरा पे घात X तो 3 का घात 3 होता है 27 तो 27 का घात X हो गया ठीक है तो यहाँ पे क्या भराएगा रिक्ता स्थान में X भराएगा क्योंकि 3 का घात 3X को हम लिख सकते हैं 27 का घात X ठीक है तो इस तरह से इसको पहले यहाँ पे हल कर लेंगे तो पता चल जाएगा कि तीन का घात तीन एक्स बराबर होता है, सताइस का घात एक्स चौथा एक्स का घात वाई गुना एक्स का घात जेड गुना एक्स का घात टी बराबर एक्स का घात अब देखिए एक्स का घात वाई गुना एक्स का घात जेड गुना एक्स का घात टी बराबर हम लिख सकते हैं, एक्स का घात तीनो गुना में है तीनों गुना में है X, X, X तीनों का अधार बराबर है घात अलग-अलग है यहाँ पे घात है Y, यहाँ पे Z, यहाँ पे T तो घात अलग-अलग है अधार बराबर है तो घात को जोड़ लेंगे गुना में तो Y प्लस Z प्लस T ठीक है Y प्लस Z प्लस T हो गया यानि जब गुना में आधार बराबर हो तो घात को जोड़ लेते हैं तो X का घात Y प्लस Z प्लस T तो रिक्तर स्थान में भरा जाएगा X का घात Y प्लस Z प्लस T तो जब ये गुना में आधार बराबर हो तो घात को क्या करेंगे जोड़ लेंगे तो X का घात हो जाएगा Y प्लस Z प्लस T इसका उत्तर तो रीक तरस्थान में यहां पे भरा जाएगा Y प्लस Z प्लस T पांचवाँ A का घात X बटा A का घात Y और पूरा पे घात है इन बराबर A का घात तो देखे A का घात X बटा A का घात Y और पूरा पे घात इन को हम लिख सकते हैं A का घात X माइनस Y और पूरा पे घात है इन तो इसको हम लिख सकते हैं A का घात इन गुना X माइनस Y यहाँ पे देखे A A अधार बराबर है और A का घात X बटा A का घात Y है यानि भागा में हैं तो भागा में क्या होता है घात को घटा लेते हैं तो X में से Y घटा लेंगे तो A का घात हो गया X माइनस Y और पूरा पे घात है इन ठीक है पूरा पे घात क्या है इन है तो पहले क्या करेंगे A का घात X बटा A का घात Y को हम लिख लेंगे A का घात X माइनस transmitted Y क्योंकि भागा में घात को घटाते हैं जब आधार बराबर रहता है तब और पूरा पे घात n है तो घात पे घात है तो घात को गुना कर लेंगे तो एका घात हो जाएगा n गुना x-y तो एका घात कितना होगा n गुना x-y इसका उत्तर तो एका घात n गुना x-y हो जाएगा एका घात x बटा A का घात Y और पूरा पे घात N है तो इसका उत्तर आ गया A का घात N गुना X-Y 6 6 6 प्रस्न है M का घात N गुना N का घात N बराबर तो देखे M का घात N है गुना N का घात N है ठीक है तो दोनों पे घात बराबर है M का भी घात N है और N का भी घात N है ठीक है दोनों का घात बराबर है तो इसको हम लिख सकते हैं देखे M का घात N गुना N का घात N को हम लिख सकते हैं एम गुना एन और पूरा पे घात एन क्योंकि गुना में है और घात एक है घात दोनों का बराबर है तो एम का घात एन गुना एन का घात एन को हम लिख सकते हैं एम गुना एन और पूरा पे घात एन इस तरह लिख सकते हैं क्योंकि दोनों का घात तो N ही है तो इस तरह गुना करके लिख लेंगे कोश्टक में करके अब इसको हम लिख सकते हैं M गुना N को हम लिख सकते हैं M N M गुना N को क्या लिख सकते हैं M N तो M N का घात हो जाएगा N इस तरह लिख सकते हैं तो यहाँ पर क्या भराएगा M N तो M का घात N गुना N का घात N बराबर हो जाएगा M N का घात N 7 A का घात 8 गुना A का घात 5 बटा A का घात 3 बराबर A का घात अब देखे इसको हम लिख सकते हैं A का घात 8 गुना A का घात 5 बटा A का घात 3 तो इसको हम लिख सकते हैं देखे एका घात आठ गुना एका घात पांच माइनस तीन एका घात पांच बटा एका घात तीन है तो घात को घटा लेंगे ठीक है क्योंकि भागा में है एका घात पांच बटा एका घात तीन है तो भागा में है तो घात को घटा लेंगे तो एका घात आठ गुना एका घात पांच माइनस तीन पांच में से तीन घटाएंगे तो दो आ जाएगा तो एका घात आठ गुना एका घात दो हो गया ठीक है पांच में से तीन घटाने पर दो आ गया अब ये गुना में है तो गुना में क्या करेंगे घात को जोड लेंगे तो आठ और दो को जोडेंगे ठीक है घात को जोड लेंगे तो आठ दो दस हो जाएगा एका घात दस तो इसका उत्तर आ गया एका घात दस तो यहाँ पर दस भर देंगे ठीक है इसको हल करने पर कितना आ गया एक गहात दस आ गया तो एक गहात आठ गुना एक गहात पांच बटा एक गहात तीन बराबर हो जाएगा एक गहात दस